बिहार में जल्द ही सभी स्कूलों को बंद किया जा सकता है। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण और ठंड के असर को देखते हुए केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को इस बारे में अलर्ट कर दिया है। केंद्र सरकार की ओर से जारी नई गाइडलाइंस में कहा गया है कि तापमान के सात डिग्री सेल्सियस के से नीचे जाने की स्थिति में सुबह की पाली में स्कूलों का संचालन नहीं किया जाए। साथ ही अगर जरूरत महसूस हो तो स्कूल को बंद भी किया जा सकता है। केंद्र सरकार के इस गाइडलाइन के अनुरूप बिहार के शिक्षा विभाग ने सभी शिक्षा अधिकारियों एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को उचित फैसले लेने का निर्देश दे दिया है। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक श्रीकांत शास्त्री ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को निर्देश दिया है। हालांकि अभी राज्य में कई हिस्सों में तापमान सात डिग्री सेल्सियस तक नहीं पहुंचा है, लेकिन पटना के जो मौसम विज्ञान केंद्र का कहना है उसके मुताबिक दो तीन दिनों में तापमान इस हद तक नीचे जा सकता है। इसके साथ ही साथ इसमें कहा गया है कि यदि तापमान सात डिग्री सेल्सियस से कम हो जाए तो इसे शीतलहर की स्थिति मानी जाती है। इसके मद्देनजर जाड़ा में कोरोना की स्थिति से बचाव के लिए आवश्यक कार्रवाई करें। स्कूलों को सैनिटाइज किया जाए। सैनिटाइज करने के लिए स्थानीय पंचायत प्रतिनिधि और बीडीओ का सहयोग लिया जाए। निर्देश में कहा गया है कि सामान्यतः दिसंबर के अंतिम सप्ताह से जनवरी के तीसरे सप्ताह तक शीतलहर का प्रकोप रहता है। सात डिग्री से कम तापमान को शीतलहर की स्थिति माना जाता है। शीतलहर के कारण स्कूल बंद करना पड़े तो संबंधित स्कूल के प्रधानाध्यापक, शिक्षक और बच्चों को और अभिभावकों को सूचना तुरंत उपलब्ध कराया जाए। इसके लिए समाचार पत्रों एवं अन्य सूचना का सहारा लिया जाए। शीतलहर से बचाव का दिशा निर्देश या पोस्टर के रूप में विद्यालय में सूचना पट लगाया जाए। लंच के समय बच्चों को बाहर बहुत कम समय के लिए ही भेजा जाए। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद ने कहा है कि बच्चों को पीने के लिए पानी की व्यवस्था सुनिश्चित कराया जाए। स्कूल में किसी बच्चे की तबीयत खराब हो जाए तो तत्काल अभिभावक को इसकी सूचना दी जाए। इसके साथ ही साथ बचाव के लिए कई सामान्य निर्देश भी दिए गए हैं। तो केंद्र सरकार की ओर से जो गाइडलाइंस जारी किया गया है उसके मुताबिक अगर सात डिग्री से सेल्सियस कम होता है तो स्कूलों को बंद किया जा सकता है। ऐसी स्थिति में आपको बता दें कि जल्द ही केंद्र सरकार के तरफ से नया गाइडलाइंस भी आएगा, वो हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।